अस्सलाम वालेकुम cooking with mehreen में खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और बहुत एक्साइटेड भी हूँ क्योंकि कल से हमारा शुरू होने जा रहा है bakraeidspecial वीक, जिसमें आपको मैं सिखाने वाली हूँ बहुत ही डिफरेंट और मज़े मज़े की रेसिपीज़ जो आप बना सकते हैं अपनी इस बकरा ईद पे। तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी शुरुआत की जाए कुछ मीठे से, तो आज मैंने बनाया है malaicake. बहुत ही यूनिक और बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है, तो इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जल्दी से चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। malaicake बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 125 ग्राम बटर, 3/4 कप शुगर। इसे अच्छी तरीके से अब आप बीट कर लें। एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि बटर रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ होना चाहिए। अब हम इसमें शामिल कर देंगे 3/4 कप मिल्क और 4 अदद अंडे। और अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून वनीला एसेंस। इन सबको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। यहाँ पर मैंने बीटर की जो स्पीड है वो फुल की हुई है और एक इसका अच्छा सा लिक्विड आप तैयार कर लें। इसके बाद हम इसमें शामिल कर देंगे 2 टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1.5 मग मैदा, लेकिन हमने यहाँ पर सबसे पहले 1 मग इसमें डाल दिया है और हम इसको मिक्स कर लेंगे। और इसको इसके बाद हम इसमें हाफ मग जो हमारा बचा है मैदा वो भी हम इसमें शामिल करके और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने जो है 1.5 कप मैदा इसमें शामिल कर दिया है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके और अब हम बीटर से इसको बीट कर लेंगे। बीटर की अब मैंने स्पीड रखी हुई है 1, लो स्पीड पे मैं इसको बीट कर रही हूँ और एक इसका स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। ओवन को मैंने पहले ही प्री हीट होने के लिए रख दिया है 10 मिनट के लिए 180 टेम्परेचर पे। और ये देखिए हमारा कितना स्मूथ सा बैटर तैयार हो गया है। और अब हम इसमें केक टिन जो है इसमें बटर पेपर लगा के और इसे बटर से ग्रीस करेंगे। उसके बाद सारा जो हमारा बैटर है वो हमने इसमें शामिल कर दिया।
और ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार केक बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसको बेक होने के लिए रख देंगे 45 मिनट के लिए 180 टेम्परेचर पे। जितनी देर में हमारा केक बेक हो रहा है तब तक हम अपनी rabri तैयार कर लेते हैं। Rabri तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 1 लीटर मिल्क और यहाँ पर मैंने जो है मिल्क पैक यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मिल्क पैक में एक ऐसा होता है कि अगर आप जो है मिल्क पैक को अगर आप बॉईल करते हैं तो वो जल्दी थिक होना शुरू हो जाता है। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर मिल्क पैक यूज़ किया है और आप चाहें तो जो घर में नॉर्मल मिल्क आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसे हमें तकरीबन इतनी देर पकाना है फुल फ्लेम पे कि ये वन के जी वन के जी से वन लीटर से हाफ़ लीटर रह जाए। तो इसे मुझे तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं पकाते हुए। अब हम इसमें शामिल कर देंगे 4 टेबल स्पून शुगर। इसे मुसलसल हिलाते रहिएगा वरना ये जो है चिपक जाएगा और इसमें स्मेल आ जाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पर फ्लेम को फुल रखा हुआ है। शुगर मिलाते हुए फ्लेम को लो कर दें और फिर दोबारा से इसका फ्लेम जो है फुल करके और फिर इसको जो है आप पकाएं। इसके बाद हमने इसमें शामिल किया है एक अदद ब्रेड। ब्रेड को बिल्कुल चूरा कर लें और इसके बाद भी हम इसको 5 मिनट के लिए पकाएंगे, इतनी देर कि ये थोड़ा थिक हो जाए और ब्रेड जो है बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाए इसके अंदर और वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आए। आपको इतनी देर तक इसको और पकाना है। तो फिर हमारी देखें ये कितने मज़ेदार सी rabri तैयार है और बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी ये बन गई है। तो इसे हमें पकाते हुए 5 मिनट और हो गए हैं और इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। तो इसे हम, हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये ठंडा जब होगा तो ये और थोड़ा थिक हो जाएगा। यहाँ पर हमारा केक भी बेक हो गया था और मैंने यहाँ पर केक निकाल लिया है। इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था पहले मैंने 10 मिनट के लिए। जब ये ठंडा हो गया तब मैंने इसमें जो है फॉक से इस तरह सुराख कर दिए ताकि जब हम इसमें rabri शामिल करें तो rabri का जो टेस्ट है, जो मलाई का टेस्ट है, वो बिल्कुल केक के अंदर मिक्स हो जाए और इसका बहुत ही मज़ेदार सा एक टेस्ट आए। तो ये बहुत ही सॉफ्ट बना है, देखें इसका स्पंज बहुत सॉफ्ट बना है और ये बहुत ही मज़ेदार केक बना है। तो आप इस रेसिपी को इस ईद पे ज़रूर ट्राई करें। इस तरह फिर आप सारी rabri जो है इसको इसके ऊपर डाल दें अगर आप इसको ठंडा करके खाएंगे तो ये और भी ज़्यादा मज़े का लगेगा। तो मैंने इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया था 10 से 20 मिनट के लिए। और इसके बाद हमने इस पे पिस्ता जो है वो डाल दिए और ये बहुत ही खूबसूरत, जितना आपको ये देखने में अच्छा लग रहा है आप यकीन माने टेस्ट में भी ये उतना ही मज़ेदार बना और बहुत ही बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। ईद पे ही आप बनाएं तो बहुत अच्छा लगता है। तो हो सकता है कि आप लोग ये ईद पे बनाते भी हों, क्योंकि काफ़ी घरों में ये रेसिपी बनाई जाती है। अगर आप लोगों के घर में ये रेसिपी बनाई जाती है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप लोग जो मुझे इतना अच्छा फीडबैक देते हैं, इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सब मुझे, ए, मेरे जो बच्चों का जो चैलेंज मैंने करवाया था वो भी आप लोगों को बहुत पसंद आया, तो मुझे बहुत खुशी हुई। तो उम्मीद है आप लोगों को जिस तरह मेरी सारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं ये रेसिपी भी ज़रूर पसंद आई होगी। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख़ास ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें और प्लीज़ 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 मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें। और बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि कल से हमारा शुरू होने जा रहा है bakraeidspecial वीक। तो अब जल्दी से जो है अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मिल सके मेरी सारी वीडियोस, वो भी टाइम पे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।